नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का CCC WiFi Study channel पर। गुड मॉर्निंग टू ऑल, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आज के इस क्लास में केवल 10 क्वेश्चन आप पढ़ेंगे और लेकिन ये वो सारे क्वेश्चंस होंगे जो कहीं ना कहीं पिछले एग्जाम से पूछे जा चुके हैं। तो ये सभी के सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। आप सभी लोग इस क्लास को कंप्लीट पूरा देखना, ठीक है। और आप सभी लोग रेगुलर क्लास देखा करो। क्लास का टाइमिंग आप सभी को पता है कि डेली शाम को आठ बजकर तीस मिनट पर एक मॉक टेस्ट होता है ट्रिपल सी दिसंबर एग्जाम के लिए स्पेशल। तो उस क्लास को आप लोग कंप्लीट देखा करो। उसके साथ में बीच बीच में बहुत सारे वीडियोज आपको मिलते रहते हैं, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ऑन कर लो ताकि जब भी कोई नया वीडियो आपको अपलोड किया जाए तो वो आप तक पहुंच सके, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के क्लास की, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, टेलीग्राम उदाहरण है। अब यहां पर यह बताना है कि टेलीग्राम एग्जाम्पल है किसका, सोशल साइट का है, इंस्टेंट मैसेजिंग का है, वेब ब्राउजर का है या नन ऑफ these, इसमें से कोई नहीं। तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहां पर आपका बी ऑप्शन करेक्ट होगा, इंस्टेंट मैसेजिंग का, है ना। टेलीग्राम एक इंस्टेंट मैसेजिंग का एग्जांपल है। इंस्टेंट मैसेजिंग का मतलब होता है रियल टाइम कम्युनिकेशन, है ना। रियल टाइम में जो कम्युनिकेशन कराता है उसे कहते हैं इंस्टेंट मैसेजिंग। जैसे कि आपका व्हाट्सएप हो गया, आपका मैसेंजर हो गया, टेलीग्राम हो गया, तो ये सब के सब एग्जाम्पल्स हैं इंस्टेंट मैसेजिंग, या इसको हम आईएम भी बोलते हैं शॉर्ट में। तो ध्यान रखना है आईएम, है ना, ऐसा मैसेज जो कि जब आप मैसेज करते हैं तो अगले को भी मैसेज पता चलता है और उसका रिप्लाई भी आपको करता है, यानी कि रियल टाइम में अगर कोई वार्तालाप कराता है तो वो इंस्टेंट मैसेजिंग होगा। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर, ठीक है। सी टू बी का अर्थ पूछा है, carrier to business, customer to business, none of these या ऑल ऑफ these. तो सी टू बी का आपका फुल फॉर्म क्या होता है? तो यहां पर हो जाएगा कस्टमर टू बिजनेस, ऑप्शन आपका बी करेक्ट हो जाएगा ना। कुछ ई कॉमर्स मॉडल्स हैं जैसे कि कस्टमर टू बिजनेस हो गया, सी टू बी हो गया, है ना, सी टू सी हो गया, बी टू बी हो गया। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। C to C, C to C का मतलब customer to customer, C to B का मतलब customer to business, B to C का मतलब बिजनेस टू कस्टमर। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है, ओके। अगला क्वेश्चन है, कुछ वेबसाइट्स जो मित्रों और संबंधियों के साथ नेटवर्क बनाती हैं डैश कहलाती हैं। ऐसी वेबसाइट्स जो अधिकांश मोस्टली मित्रों और संबंधियों के साथ में नेटवर्क बनाती हैं उनको क्या बोलते हैं? सोशल साइट या net banking, e commerce website या सर्च इंजन। तो ऐसी वेबसाइट्स को बोलते हैं सोशल नेटवर्किंग साइट्स, है ना। ये साइट्स क्या करती हैं, आपके जो फ्रेंड्स होते हैं, जो आपके संबंधी लोग होते हैं, उनसे ये एक आपका नेटवर्क जो है बनाती हैं, उन्हें कहते हैं सोशल नेटवर्किंग साइट्स। जैसे फेसबुक हो गया, है ना, इंस्टाग्राम हो गया, बहुत सारे अलग अलग प्लेटफॉर्म हैं। तो यहां पर आपका ऑप्शन एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन इंटरनेट का सबसे वायरल सेक्शन है? सबसे वायरल सेक्शन मतलब सबसे ज्यादा पॉपुलर है। चैट मैसेंजर है, सोशल नेटवर्किंग साइट है, ट्यूटोरियल साइट है या चैट रूम्स है।
तो सबसे ज्यादा जो वायरल सेक्शन है वो है सोशल नेटवर्किंग साइट, है ना, ऑप्शन बी करेक्ट जवाब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है माइक्रो ब्लॉगिंग इनमें से किसका उदाहरण है, और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। माइक्रो ब्लॉगिंग इनमें से किसका एग्जाम्पल है या किसे कहते हैं? ट्विटर, गूगल प्लस, फेसबुक या नन ऑफ these. तो माइक्रो ब्लॉगिंग किसे कहते हैं या इसमें से किस कौन सा एग्जाम्पल है माइक्रो ब्लॉगिंग का? तो यहां पर सही जवाब ऑप्शन ए ट्विटर, है ना। ट्विटर को माइक्रो ब्लॉगिंग भी कहते हैं, या इसका एग्जाम्पल आप समझ लीजिए ट्विटर। जहां पर भी आपसे पूछता है कि माइक्रो ब्लॉगिंग क्या है तो आप आंसर कर सकते हैं ट्विटर, ऑप्शन ए करेक्ट। चलिए अगला क्वेश्चन, कई सोशल मीडिया साइट और सेवाएं वैध खाता सत्यापन के लिए डैश प्रदान करती हैं। बहुत सारी सोशल मीडिया वेबसाइट्स हैं जो सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं आपको, वो एक वैध खाता सत्यापन के लिए डैश प्रदान करती हैं। क्या? रेटिना स्कैनिंग, फिंगरप्रिंट स्कैनिंग या कैप्चा या टू स्टेप वेरिफिकेशन। और यहां पर आपका right answer option D, two step verification. बहुत सारी वेबसाइट्स क्या करती हैं, टू स्टेप वेरिफिकेशन आपको सुविधा प्रोवाइड करती हैं, है ना, ताकि अच्छे से पता चल सके कि खाता या फिर जो लॉगिन कर रहा है वो व्यक्ति वही है जिसका वो लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड है, है ना। तो जिसका अकाउंट है वही लॉगिन कर रहा है। इसके लिए क्या होता है, टू स्टेप वेरिफिकेशन होता है, जिसमें आपके पास एक मोबाइल फोन पर ओटीपी आता है और जब वो ओटीपी आप भरते हैं तभी आप लॉगिन हो पाते हैं, ठीक है। तो आपका जो यूजर नेम है और पासवर्ड डालने के बाद एक ओटीपी भी आएगा आपके मोबाइल नंबर पर, उस ओटीपी को जब आप भरेंगे तभी लॉगिन कर पाएंगे। तो ये टू स्टेप वेरिफिकेशन होता है जो कि बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आपको ये सर्विसेज प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है वर्डप्रेस, टाइप पैड और एक्सप्रेशन इंजन, इन सभी का उपयोग किसके लिए किया जा सकता है? तो यहां पर आपका राइट आंसर ऑप्शन क्या हो जाएगा, ब्लॉगिंग, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। वर्डप्रेस, टाइप्ड पैड और एक्सप्रेशन इंजन, ये सभी का उपयोग ब्लॉगिंग के लिए किया जा सकता है। ऑप्शन ए करेक्ट जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है, वे व्यक्ति जो ब्लॉग के लिए कंटेंट लिखते हैं, ऐसे लोग जो ब्लॉग के लिए कंटेंट लिखते हैं, ब्लॉग, ब्लॉगोस्फीयर, ब्लॉगर या ब्लॉगिंग, इसमें से क्या हो सकता है करेक्ट आंसर? चलो तो यहां पर क्या हो जाएगा आपका, जो वे व्यक्ति जो ब्लॉग के लिए कंटेंट लिखते हैं उन्हें कहते हैं ब्लॉगर, ऑप्शन सी। वो क्या होते हैं, ब्लॉगर होते हैं जो ब्लॉग के लिए कंटेंट लिखते हैं, ठीक है। नेफ्ट का पूरा नाम पूछा गया है, तो यहां पर क्या होगा आपका सही आंसर क्वेश्चन नंबर नाइन का, नेफ्ट का full form national electronic funds transfer, option A correct हो जाएगा, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड्स ट्रांसफर। अगला क्वेश्चन है, आरटीजीएस से भुगतान करने की न्यूनतम सीमा क्या है? सबसे कम यानी कि न्यूनतम सीमा यहां पर पूछी गई है आरटीजीएस से भुगतान करने के लिए, तो कितनी होगी, दो लाख, एक लाख, पांच लाख या दस लाख?
और यहां पर आपका राइट आंसर ऑप्शन ए दो लाख है ना। आरटीजीएस यानी कि रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट से भुगतान करने की जो न्यूनतम सीमा है वो दो लाख रुपए है। और आज की क्लास बस यहीं तक। उम्मीद करता हूं आप सभी को ये क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे और अगर क्लास आपको पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना और जो भी स्टूडेंट चैनल पर फर्स्ट टाइम है आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस करना। नेक्स्ट क्लास आपको मिलेगी शाम को आठ बजकर तीस मिनट पर, जो कि काफी इंपॉर्टेंट होगी। तो वहां पर तीस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो आप सभी लोग उस क्लास को जरूर देखना। टाइमिंग है आठ बजकर तीस मिनट पर, ओके, शाम को। Okay, thanks, thank you.